जस पंजाबी देख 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 साइध दर्शकन मेरे विलो प्रवरी से स्वीकाल तोड़ा स्वागत प्रोग्रम अज दा मुद्धा देविच मैं तोड़ी होस्ट आशमिता कल इस कंट्री विच एक फेडरल एलेक्शन हो जा रहे है बर तुसी आर्ग्यू कर सकते हो एक एलेक्शन किन्ने महीनिया तो चल रहे है बिकोज लोग की एक रेकर्ड नंबर दे विच अपनी वोटां सब्मित कर रहे हैं लग बग 100 million votes United States दे विच अल्रेडी दर्ज हो चुकी है इन्नी लेवल ते इस कंट्री दे हिस्ट्री विच कदी भी early voting नहीं वेखनू मिली सो definitely अपना एक historic time दे विच रह रहे हैं देख देया किस तरह इस early voting दा कल ते election दे इंपक्ट हुन दा है कल दे election नू लेक्शन नू लेके मैं दो तीन चीजां तो अडिनाल शेयर करना चाहिए हैं एक ता तुआ नू ये पता होना चाहिए है कि तुसी results नू किस तरह receive करना है ते कदो तुसी उन्हान नू expect कर सक देओ बट उन results नू लेके बहुत ही जो शोर देनाल कुछ लीगल बैटल चाहिए है ए मैप मैं तो नू रिली क्विकली दसना चाहिए है ए लेटिस्ट पोलिं हैगी जो एक बहुत रप्यूटेज साइट है उना तो अपाए कड़ दी है ए रिसेंट विदिन लास्ट आवर अपडेट हुई है एस पोलिंग दे मुताबिक एस वेले जो बाइडन विन कर रहे है उना दे कोल 290 Electoral College Boards है लोंस अगैन ए एक पोल है एक गैस हैगा लोकी एस चीज नू तुसी थोडी जी शक दी नजर दनाल वेक सक देओ यह 100% accurate नहीं है बट तौनू अंदाजा होना चाहिए कि कुछ स्टेट्स किस पासे लीन हो रही है बट जिते स्टेट्स दी गाला ने जिस तरह तौनू दस यह बहुत ही जो शोर ना legal battles country दे विच वखवख states दे विच जारी हन वोटिंग नू लाके जिस तरह तौनू पहले दस यह सी Pennsylvania दे Wisconsin दे विच दो वर्डिक्स Supreme Court वनो उनना ने वखवख provisions guarantee किते Pennsylvania दे विच ए उननानू accommodation दित्ती गई कि अगर किसे दे mail-in ballots election day तो बाद receive होंदे ओ count होंगे Wisconsin दे विच opposite ruling सी गी that election दे तो बाद ballots नहीं receive हो सकते similarly दो होर announcements अज रिलीस हुई है in battles नू लाके Texas दे Nevada and मैं थे यह भी कहना चांद दिया Wisconsin, Pennsylvania, Texas, Nevada battleground states यह states determine कर सकते हैं कि election किस पासे जाओगा खास करके Pennsylvania हर एक जो तुसी कह लो पुलिटिकल पंडित इस चीज़ विच comment जो कर रहे है ओ Pennsylvania ते Florida ते बहुत ही तुसी कहलो focused हान because ओ states determine कर सकते हैं कि election किस पासे जाओगा Houston दे विच जो तना तौन दस्या Texas दे विच बहुत वड़ी लीगल battle लगपक तेड लाख votes नू लाके Harris County जो दे विच Houston पेंदा है dispute चल रही सी के इन लोग का ने 127,000 early ballots जो drive-thru voting दे थू एक democratic leaning county दे विच दर्ज होई सी उना नू लाके कोई dispute चल रही सी बट ओथे दे जज ने रूल किता ता हर एक बंदे नू ओ जो चैलेंज़े सी के ballots कास करन ने उस करके ये ballots बिल्कुल acceptable हन and similarly, Nevada दे विच Republican Party ने एक lawsuit पाया जो उना दी practices सी की इस county दी ओप्राक्टिस इस लीगल ने सान ballots कलेक्ट करन ले बट ओथे दे जजज ने रूल किता that there was no evidence के कोई भी illegal practice अपनाई गई इन ballots कलेक्ट करन ले so एता थोड़ी जी state सी legal battle सी update सी गिया सानू बिल्कुल उमीद है that कल तो बाद होर लॉसूर सी legal challenges जरूर arise होंगे but जिते results दी गाल आंदी है की तो नो expect करना चाहिए normally is country दे विच तुसी कहलो with the exception of one or two times election night नो पावे लेट भी हुए winner determined कर दिता जान्द है but एस साल हर एक reputable media ते तुसी कहलो political polling organization एही कह रही है के Tuesday रात नो तुसी results नहीं expect कर सकदे and क्यूं सब तो पहले तो नो यह पता होने चाहिए जिस तरह हर एक state ते वखरे rules and regulations हान होना ते elections नो लेके ते ballots, polling places voting system हर एक चीज नो लेके same way हर एक state दे different rules हान के किस तरह ओपने ballots नो गिन सकदे कुछ स्टेटां दे विच उना दे जदो early ballots receive हुंदे ओ उसे वेले उना दी गिन्ती शुरू कर दे versus कुछ स्टेट दे विच गिन्ती तद नहीं शुरू कर सकदे जदो तक उना नू election night दा official तुसी कहलो close नी हो जान्दा So किन states विच ए चीज सानू वेखन नो मिलेगी Once again अगर अपा गाल कर दे है early voting दी जिस तना mail-in voting इस साल बहुत जादा हुई है सिरफ ता सिरफ 22 states and District of Columbia, Washington DC allow कर दे है अगर तुआ जो mail-in ballot mail हैगी ओदे जो postmark लगी हुई है अगर ओए election day तो बाद receive हुन दी है but ओदी postmark पहले दी हैगी ओदी पहले दी हैगी ओदी रसीव करंगे इना दे विच्चो Once again की states ते अपा गार करना है because they will determine the election Florida खास करके Florida expect कर रहा है के उना नू Tuesday रात तक अपने election दे results available होनगे तुसी स्क्रीन ते वेख सकते हो एक map ए मैप तो नू estimate दस दा है के किस state आ दे विच उना नू कल रात तक उना दे results almost all collect हो जानगे जो dark green हैगे ओ states कह रही हैं के they will have nearly all of their ballots counted by tomorrow night जो medium green हो कह रहे के most of their ballots एक कल तक गिन लेंगे ते जो lighter color दी states हो कह रही हैं के इना नू हो time दी लोड चाही दी है so coming back to some of the states अगर आप अगाल कर दें जो कुछ battleground states है Arizona, Minnesota, Nevada, North Carolina ए चार स्टेटा ने already अपनी ballots ती गिन्ती शुरू करती है इना दे state laws अलाओ कर दे के गिन्ती कर सक दे so इना दे रिजल्स अपकल शाम तब एक्सेट कर सक दे हैं versus Wisconsin Wisconsin जो बहुत वदी battleground swing state बन चुकी है ओ अपनी बालोड तुस्दे तक नी गिन सक दे so you can imagine अपने बालोड ती गिन्ती ती ती उनी शुरू हुएगी ते ओ अप्लीट कर दो हुएगी so they need the extra time and Michigan and Pennsylvania two more states जो ते बहुत तुसी कहलो वड़े लेवल ते election ते रिजल्स depend कर दे इना ने भी कहा है that they hope जो इना ते रिजल्स अफिशल्स है they hope to finish counting almost all the ballots within three days so Michigan and Pennsylvania जो जो शुरू दिन चाहिदे होने अपने बालोड सकाउन ले once again एक नॉर्मल ये दे विच तुसी एक्सप्ट कर सक दे उ that election रात नू तौन नू पता हुए के तौड़ अप्रसिदेंट कौन बनूगा इस कंट्री दे विच next बट एक नॉर्मल साल बिलकुल नहीं एगा of course COVID करके economy करके mail-in ballots and voting एक सारे चीजां करके एक unprecedented level ते election हो जा रहे है ति एदे results भी तुसी बिलकुल नॉर्मल तरीके नाल नहीं expect कर सक दे कई लोग का दा कहना है that अगर जो Biden, Florida या North Carolina जित जान दे है कि शायद एए election उना दे हक दे विच डिटर्मिन होएगा but election नू लाके ते साठी community दे कुछ जानकारी नू लाके इथे मैं तौनू दसना चाननी है program दा मुद्दा साड़ अज एही हैगा कि जित एए सारी information मैं तौनू दे रही है selection बारे कुछ information एहुजी हुन दिये जो सानू अपने बारे पता होनी चाहिए जिस तरह अगर सिख community एक demographic हैगा इस country दे विच उस demographic उस group दी key identity है उस group दी की needs हैं की experiences हैं की उना दा income level है की उना दा education level है एस चीज दे थोड़ी जी अपा गल करांगे ठीक रुक दे एक छोड़ी जी ब्रेक लें मिल दे आप बिलकुल लाइव ब्रेक तो उस पार ब्रेक तो बाट सायदा सवागे तुसी वेख रहे हो प्रोग्राम अज दा मुद्दा ते गल हो रही है अफकोर्स जिते कल इते दा federal election हो जा रहे है साड़ी discussion हो रही है वक वक उन चीज़ां थे ना के जो सिरफ इस election नो cover कर दे बट साड़ी community थे participation एस election दे वेच थे इते दे political system दे वेच जो process तो अनू सब तो पहले aware करांदा है के कौन तो अदे local representatives हैं कौन तो अदे statewide, federal level दे representatives हैं ओस चीज़ नो लाके and more importantly किस तरह साड़ी community तो जाके members ओस system दे विच हिस्सा ला सक दे अपनी आवाज रख सक दे इते दी government दे विच ते इस चीज़ नो लाके मैं अज अपने पहले guest नो लाके आना चांदी है जो सानू एक एहोजे initiative बारे दसनगे ज़दे बारे पहले भी तो नो जान काई देती है but हुन ओदे conclusion ओदे results लिकल चुके है जित्थे साड़ी community दे unique experiences साड़ी की needs हान अगर तुसी सिखा दी north east विच needs वेखो versus सिखा दी mid west दे विच versus सिखा दी west coast दे विच तौनू वक्रे differences वक्रे perspective सुनननू मिलनगे but एह information एह जान कारे तुसी पाक इस तना सकदे हो एस चीज दे सानू होड information शेर करें लिच सानू जोईन करे साड़ी guest tonight Mr. Manjeet Singh from DC co-founder and board member of SALDEF organization of course the Sikh American Legal Defense and Education Fund Manjeet Ji, तौड़ प्रोग्म दे विच स्वागत सास्रीकाद Good to have you Manjeet Ji, thank you for joining us again we know खास करके तुसी DC वे चो one day before the election बहुत ही तौड़ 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 ती constraints हन but एह सर्वे जो पिशले हफते SALDEF वालो officially release होया सी तौञ जो पिण़का लेक्ला म्हान्य सादे करें करें इस तरहा करें रिज कारें काईडव स्टार्ट एं अरिजिनल मिशन बारे दस्या सी मैं चावाँगी तुसी थोड़ जा फिर सानू दस्यो के साल्डेफ शुरू किस तना हुई जरूर थैंक यू अश्मीता साल्डेफ दा जो नीव रख्या गया सीगा ओ सीगा इन 1996. अच तू चोवी साल पेला, इन फ़क्ट अगले साल अपने और अगनाज़एशन देपची साल दी अनिवर्सरी मनावंगे. So, it seems like yesterday, but उस वेले, I was a, I was a, I was a, I knew, I'd come new to this country, I was, come from India, ते मैं एक चीज़ नोटिस किती सीगी कि भाई, इस country वेच भी सिखा दी, इमेज, काफी negatively पोटरी किती जान्दी सीगी, a lot of misconception, stereotypes, जो इंडिया विच, 80s दे दोरान, जिस तरह इंडिया ने, इंडिया ने, इंडिया ने, इंडिया ने, इंडिया ने, सिखा नू पोटरी किता सीगा, ओ उन वेस्टन मीडिया विच आ गया सीगा, ते उथे, फॉस्ट हैं उनू एक्परियन्स किता सी मैं, एजर यूथ, इंडिया ने, इंडिया ने, इंडिया ने, इंडिया ने, इजरूरी सानू, मैनू और मेरे कोफांडर जैदीप सिंग नू, जो तोरे प्रोग्राम थे भी कई वरी आ चूके ने, सानू है मैसूस होया कि इथे, सानू किसी, कम्मूनिटी नो, किसी तोर ते, लीगल हेल्प देनी चाहिए है तांके उननों कदी भी किसी भी समय अगर कोई लीगल, अगर कोई चैलेंच होगे है, उनना दे सिखी बाने बारे, सिखी रूप बारे, ते, कोई जथे बंदी होनी चाहिए जो ननों मदद करे, ओ दो कि अपने कम्यूनिटी दे किसी भी पाई पैंड नो लीगली हल्प कर से किये फॉर फ्री नो चार्ज ते दूजा आम अमेरिकन जन्ता नो अमेरिकन सोसाइटी नो दस सकिये कि सिख कोन ने सिखी की है गिये सिख सरूप की है ते साधे सिख सिख दांत की है ने ते उदे ले ही अजिए सिख सिख दापत की ती 1996 which that was a pure mission and that mission hasn't changed और साधा कम अजी भी जारिये which in a way is sad but at the same time unfortunately it still is needed we have we have come a long way but then all of a sudden the environment changes there is a lot of bigotry there is a lot of hatred there is a lot of racism there is a lot of white supremacy that anybody who's an immigrant or who's not a white another direct asar ho rae hai so so again we are at this at a critical junction in our country and we are here to help the community and help anybody else who feels threatened for who they are Manjir ji part of the core mission is that is education right and education ले पहले तोड़े कोल जानकारी होनी जरूरी है अगर अगर अपा ए लाके चल दे हैं के साल्डव संस्था ना के सिरफ एक रिसोर्स दे तोड़े खड़ी हुई community ले उना ले जिना दे कोल श्यादो लोड मन सी गे उना दे कोल नहीं हो लीगल representation ले रिसोर्स सान बड़ो थे education ले भी खड़ी हुई उना नू educate कर ले जिना नू नहीं पता सी अपा कौन हा सिख कौन हा right so a जो अपना सिख सर्वे कंड़क्ट हुए once again पहली बारी एस लेवल ते ने वदे लेवल ते इस community the experiences नू इनने और्गनाइज़ तरीके ना डाक्यूमेंट ते गैदर किता गया proper data collection किती गया है एस चीज दा मुहीम किस तरह शुरू हुया किस तरह ए project तुसी सोचिया कि होना चाहिए थाए खास करके इस साल इस तरह की इस project दा idea जो सीगा ओ मेरे दिमाग बिचाया आच तूं about almost 6 साल पहला कि भाई there has to be a way कि भाई सानू पता चले कि साड़ी इते अमेरिका वे जो सिख community है गी है उदे की demographics ने लोकां दी income level की है लोकां दी साड़े community दी education level की है गी है किनने लोक बिसनस्वनर ने are they registered to vote are they registered as a Republican or a Democrat or as an independent आदे की issues ने जो उनानू जो साड़े community ने जो उनादे ली important है लोकां ने we don't have those answers you see every other community in this country चाहेँ Muslims हो, Jews हो, Christians हो there have been surveys done of those communities बहुत सारा डेटा अवेलिबल है गा पर सिखा बारे एवन दो असी सानुगत थे आया हूं एकसो वी, एकसो पच्छी साल होगे ने, यह होजा कोई डेटा नहीं है गा एक मन विच एक इच्छा उठी सीगी 2014-2015 कि इस तरहना सर्वे होना चाहता है बाद किसी हालात कारन असी ओ प्रोजेक्ट नहीं कर सके हूं हालात काफी चेंज होगे ने, यह विद विद तरहन पॉलिटिकल एंविर्मेंट, है ले विद ग्या चाहता है लुड़िव, कर दो सकता है विद गाद के मुड़िया चाहता है अजिव मिचा है अच्छिफ दोखे लिए श्यु गांट, विद वेन विद आफे लिए शुरु किता बाद तिन हट प्रीव पीड़न ओतन, and about 22 क बुरावाने रिस्टार रिस्टार किता so as you know surveys is a sample we do not reach out to each and every person that is impossible व्यक्षे बढ़ें D riches बइस नोग ने रिस्टार छी रिस्टार्गास थेई the response दे रिस्टारें तेम थे पर तढ़े सादे रिसेटीम तेम ने the specific と areom scientific survey प्यक्राइब नहीं कर दो दो दूच दिने टाइटा सारा रिस्पंस आरा अनलाइस किता इन रिपोर्ट यार किती रिपोर्ट यार करन वी नू दो मिने लगे क्योंके ऑगस्त थस नो यह था था थारीक नू सर्वें बंद हैसी गा ले लास्ट वीक अगुस्त पिछले हुपते सी ए लास्ट वीक अवक्तोबर सब्सक्राइब लेस की जी इस तरह नी चीज बिकोश्ट ए चीज ए चीज एस लेवल ते पर फिर पहली वारी हो रही है जो तुसी standards is project which use किते, they are setting the standard, right? के अगे गहां जाके इस तना दे सर्वेज होर हों, of course we want के साधी community the experience to whole understanding देती जाए, ना के सरफ साधे लेबर उना लेजो सानु नहीं जान दे, and ओस परपिस लेज के तुसी जाके assimilate हो साध को एक community दे विच, ते अपने unique हख जो तुआदी, unique needs हान, उना नू एक data set नू इस्तमाल करके तुसी रख सगो, पावे business तौरते, personal तौरते, educational तौरते, there's so many uses for this information, but जो मेन साधी जगाल हो रही है, वो एह है कि तुसी इस process विच discover की किता, की findings तौरते लिक लिए है, but एक ते सानो एक चोटी ची ब्रेक ली रुकना पह रहे है, discussion बिलकुल एसे तरह जारी रहे है, I really want to know की main findings तौरते नाल भी शेयर करांगे, मिल्ने हैं, ब्रेक तौश पार। बिरक तो बार इक बारी फिर सायंदा स्वागत तुसी वेक्रेयो प्रोग्रम अच्दा मुद्धा मैं तोडी छोस्ट आश्मिता साथनाल जुडेहन, Manjeet Singh from DC, co-founder and board member of organization SALDF Manjeet Ji तोड़ प्रोग्रम दे विच इक बारी फिर स्वागत Manjeet Ji, SALDF ने एक historic survey complete किता है इस survey, साथी Sikh community दी United States दे विच वक वक एरियास दे विच experience नू capture कर दा है अगर तुसी एक Sikh North East विच रहन दे हो, तो अनू किन्नीक hate crimes experience हुन दे है, अगर तुसी एक Sikh होके South विच रहन दे हो तो आडी किस तरह दी बच्चे आन दी साथी education, the experience, I mean a wide variety of things to see is जीज विच कावर किती, I myself participated जद दो इस survey open सी गा, so I have a decent idea किस तरह दे questions तुसी पुच्छे, it was अपा कह सक्दे है, very comprehensive in the sense that कुछ वड़े वड़े area सांजिरा नू तुसी कावर किता, बट उना दे विच हो, detail जाकि भी तुसी पुच्छे, everything from किस अदे गुर्दवा रहे हैं, विच अपा किनी frequency दे नाल जान दे हैं, अपा safety दे तौरते किस तरह महसूस कर दे अपने local communities दे विच, so Manjir जी, without any further ado, मैं चांदे है कि तुसी सानू कुछ जो वड़े तौर्डे की जी, फाइंडिंग सी गिया इस सर्वे दे विच, उना दे बारे दसे हो Manjir, about 4 यपंच चीजां हाइलाइट करांगा, some of them were very surprising, Sanu भी नी पता शीगा जट तक असी सर्वे दे रिजल्स देखे, जिस तरह, और इस ओवे मैं चीजां हाइंच करंगा, which were very, very surprising, but they're, some of them are very encouraging when you see the results some of them are a little bit a little bit disheartening. उना चान। 90% of them are registered to vote, which is amazing. which is amazing that high percentage of people who are citizens and who are eligible are registered to vote is extraordinary so that is a very surprising and a very encouraging delightful data point 65 percent saadik community the jo income level is over hundred thousand dollars family which is also exceptionally encouraging which means key we are you know doing well even though we are immigrants but that is again a very encouraging sign ticket doja the data points he got key um 57 percent jenane survey with his alia they are first-generation immigrants they're first-generation immigrants g so it is the only way we can see that community is Joe young PDA obviously second-generation your third-generation but a JV coffee first-generation second-generation so that is another another interesting data point Chota a little bit disheartening ki bhai sikh jho mid-west wich randane they feel less secure you know they they feel less secure compared to saadik jho west coast or east coast wich randane similarly saadik praap and jho mid-west wich randane uthe unhano gurudware in a kaat gurudware hagena unhano so that is another interesting fact ki bhai sade east coast some of these things we know jee east coast west coast saanupata hai sade sikhhandi you know abadi hagiye gurdware hagena hai we know very little about mid-west jee so that was another interesting thing duja fact siga ki bhai um students sikh students sade are often the only only sikh student in the in the school by the jhoor sikh bachche nahi hagena una de saati so you can imagine ki sade bachchean te ki pressure penda in that environment right ki hor koi sikh sarup wala nahi nobody who looks like them yeah so that's another another thing that we have to think about um the last thing i want to highlight is i see survey which a question put chai siga ki what are the most important uh topics for you as an individual right they quickly metano dasna chanda so what popped up as i mean what came up as the top three siga religious freedom buddha siga racial justice of course and the third was healthcare so if you look at the top three these were the things that came out the fourth one was gender equality and the fifth one was domestic violence wow okay so this tells you ki sade community i see as a community these are the five top things we are concerned about these are important to us just freedom which we can understand because see aap you know sikh hagena we want freedom to practice our religion and we want the same freedom for anybody else racial justice we know black lives matter a lot of other things are coming out where we are seeing the racial inequalities racial injustice that is happening so that is also heartening and health care that was surprising to me by health care was in the top three it was number three so if you look at the report man someone encourage and encourage karen ga ki saldev website te ja ke you can read this report it is give the data very clearly and you can also see statistics so that you can see how it was compiled how the analysis was done so those are the few things i i i found extremely extremely uh extremely uh informative manjir ji uh in findings new lack of course to see uh joe policy issues mentioned kite mena de baare thodi ji kal karna chandhi because of course um you know it is an election year the election is tomorrow right and uh kafi sare eh hojee voters han jina ne halle tak vote nahi apni uh cast kiti in fact dc is one of those places jithe tu si kal ja ke same day registration kar sakdeo and vote pa sakdeo agar tu si registered nahi ohale tak um so um you know you talked about racial justice and religious freedom right eh chiza paaveya pa united states which ran deya it's you know you you have the freedom of speech you have the freedom of religion here but day-to-day de vich jo ithe rehen wale honna da experience sometimes os os level tak nahi paunchda right um eh saal agar apa political activation di thodi ji gull kar sakdeo i want you to talk about um you know joe loki sanu sunray watch kar rahe agar unha noo bhi is cheese na saimti hai ke hanji minu bhi religious meri freedom sabto important hai lekeno open a community de vich politically kadhi involved nahi hoi ya apne local elected officials nuh nahi jan de nahi unha de nal kadhi contact kita tu si a connection ke is tarah banao ga ki jin chiza baare tu si care kar deo qadar kar deo sabto jada jo todle maine rakhdi hai aapni day to day de vich ke is tarah on tu si ethe de political system de vich involve hoke jan kari rakhke unha noo aggye wada a sakdeo dekho is tarah jaruri is karke hai ga ki aasi ke baari soch de hain ki aasi saa day you know african americans community you know why do we why do we need to bother you know why do we why do we need to bother but we don't realize ki doh chiza ik te manas ki jat sabay ek pechhano tu si guru di baani paddeo e shabad paddeo aur tu si phir you turn a blind eye how is that possible how can i personally as a sikh i i in in good conscious i can't look away that's the first thing dujigal hai gaye ki bhai aaj unha naal ho raha hai kal noo toade naal ho sakda hai toade naal ho sakda hai kyunki injustice karan wala injustice karan wala kalla banda ni hai ga oh it's a systematic it is ingrained it's ingrained in society institutionals hai gayne institutions hai gayne unha de power structures hai gayne which perpetuate a je injustices so oh aaj ju na da focus african americans wala hai kal noo toade wala ho sakda hai right ti ji ka al hai ki bhai jithe tusi ik asool te khade hunde ho jithe ik asool vich believe karde ho then it doesn't matter it doesn't matter ki yo asool kide kide khilaaf or violet ho raya hai you have to stand up for it when you believe for it you have to stand up for it one guru teg badur ji ne kurbani detti you know shahidi pratat ki ti unha nahi unha nahi nahi sucha ki merikul koon aareha hai menu meri maadat mangan unha nahi nahi kiya Bhaiji tu te sikhni hai ga right jadi kashmir the brahmin ahí se unha nah nahi kaya tuse se sikhni कि अच्छे करना है जाओ? या उनना ने नहीं का जी पहले सिक्षा बनाओ? Because he stood for a principle. And he lost his life, he sacrificed his life for that principle. So it's the same concept. एक मैंनु फेमस कोट याद आरे है, मैंनु जस्द बंदेने क्या है, I think it's a priest from Germany during Nazi Hitler. The court goes something, I'm going to probably butcher it. But basically, the Nazis came for teachers and I didn't say anything. Then they came for scientists and I didn't say anything. Then they came for professionals and I didn't say anything. Then they came for the Jews, I didn't say anything. Eventually they came for me. And there was nobody left to speak up. So just because he said, आरे है, ओप्रीस्ट की बाई, जदी ये सब होरे सीगा, मैं अपनी अवाज न उठाई, मैं उन्हों विरोध नहीं कीता. वो होली होली करके, ओ नाजीज, इक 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 करके लोकानू कड़ते के society तो. Eventually there was nobody left, when they came for me, there was nobody left to stand up for me. आढ़ी पूरी हिस्ट्री इस फिल ओ इवेंस वर सिखाने अपनी जान दूजियां दे freedom ले, दूजियां दे religious rights ले, liberty ले कुर्मान कीतिया ले. So वो ही असूल हैगा. So that is the reason why it is relevant. जी, जी. न सरख चल कहनेच भझाग ओम चल fender फा आतरीक है घडा हाया भी पार फी करनते ह्गा किरूब पूर जब चल किरा थारी कहा भी दोका Зबनेच्वी टारी करनी दो जा किली ड लेक्ड न लूर थे community they hoar, paan, pra, they stand up for public office. That's the only way you can be, you can make a difference. That's the only way you can make a difference. चाहे तोड़े लोकल, school board the election है, या शिती चौंसल the election है, state assembly the election है, and that's how you progress. Ravinder Singh भला, mayor है अगने होबो कन दे, कलनु वाई गुरूप मेर करे, he runs for an office in the state, then in the future in the U.S. Congress. So, that's how we make a difference. जी, absolutely. Once again, Manjit जी, मैं तोड़ी इस गलनू रपीट कर दियां, viewers ली, एस सर्वे दे विच बहुत जादा इंफरमेशन है, तुसी जूरूर खुद जाके, एदे रिजल्स, फिंदिस ते, रेक्मेंदेशन पढ़ सकते हो. So, Manjit जी, रेक्मेंडेशन रिली क्विकली, तुसी एस सारे इंफरमेशन नू सरफ कलेक्ट में किता, नू अनलाइज करके, वेक के, समझ के, तुसी उस चीज नू अगे कुछ रेक्मेंडेशन बना के, दो रेक्मेंडेशन मैं करांगा, एक ते सिगा कि भाई, अजय भी, there is a lot of discrimination against minorities, and especially साथे सिखा मारे, we have highlighted that, क्योंकि वे have the concrete data. So, तुसी एक रेक्मेंडेशन है गा, for elected officials to pay attention to this problem. It has not disappeared. It has not disappeared. In fact, हुन पिष्ले काई मिना इचिए इंक्रीश हो रहने, because of the political environment. दूज़ा रेक्मेंडेशन है कि भाई, सिखा दी, economic status is such that we can have a big impact when we actually you know, flex our flex our muscles, so to speak. Not in a bad way. What I'm saying is, उनू यू यूसकर रेक्मेंडेशन है, right? to, you know, to elected officials, to political parties, to engage with our community. Reach out. काई बारी, you know, elected officials and parties की हगास, मेरे constituencies सिरफ हजार सिख फैंडेशन हैं, what's the big deal? Well, that हजार सिख फैंडेशन हैं, families can probably, you know, give a million dollars. Think about that. तूज़ा रेक्मेंडेशन हैं, So, that's the other recommendation we have. Similarly, one more recommendation I'll highlight, कि भाई, based on our community ने जो हाईलाइट कीता है, the things that are important, religious freedom, racial justice, which means सादे सिखी values are coming through. Engage with us because we can be a champion for these things. एक सरूप जोग, सानू, Guru साहम ने दिता है, इसे दिता सिख, कि सिख पूरे, किने भी crowd होए, किने भी संगत होए, होड़ी, साबलagt ओ सपस्की ठाड़ा हो सादे होए, क्यों भी भी बृलीब्power, जुद्धे एकॉधे, धूरी जुद्धे, उड़ी, सादूप्री, दिता होड़ी आओ, also shared by Americans and America is a country. So that is another recommendation we have. बाकि और कही है गयने, there are seven recommendations. So, मैं तवरे वियॉर्स नो एंकरज करंगा to please download and look at this report. And you'll be pleasantly surprised. Absolutely. And this information नो तुसी अगे किस तरह यूस कर सकते हैं. वारे भारे भी, you know, तुसी रपर करे, you can see किस तरही कमुनुटी विच किस तरही इंफरमेशन तौनू help कर सकते हैं. Once again, Manjeet Singh, co-founder and board member of Sal Def. Thank you so much. इस बहुत ही इंपॉर्ट रपर्ट बारे सानू जानकारी बारी फिर दुसी. Have a good rest of your evening, Manjeet तुसी. Stay safe in your part of town. तुसी है गें, we will talk soon. Sashrikaal. Thank you, Sashrikaal. बाकी भी उस तुसी किथे ना जाओ. कल दे उलेक्षन नू लाके बहुत ही important updates. तुआ देले, ब्रेक तुस पार. final results decide होंगे selection नू लाके. मैं closing विश्टा नू सरफ एही दसना चान्दी है. साड़े वलो, एक request है तुआ डिले. के जिथे social media ने साड़ी जिंदगी विच बहुत वदिया चीजां एड किती है. लोग का नू connect कराया एक दुजे नाल. information दी, sharing नू असान बनाया है, worldwide. कि नी तेजी नाल तुसी जानकारी, share कर सकदे दुजे नाल. उथे social media दे, कुछ इनने अपा कह सकदे है, माडे elements भी हैगे, जो खास करके कल सानू बहुत उना तो careful होना चाहिदा है. अगर कल एस election दे results नू कोई भी candidate contest करदा है, याने कि ओ केंदे है कि ए election एक पासे decide होन जा रहे है, बढ़ अपा उस decision दे नाल सहमती नहीं रख दे. उस चीज नू लेके, तो अनू जरूर बहुत ही social media दे, carefully अपने posts, अपने खबरानू वेखना चाहिदा है. एक ता social media ओल्रेडी एक एहोजी था हैगी, जित्थे तुसी trust नहीं कर सकते कि की जो तुसी पढ़ रहे हो, ओ सच भी हैगा या नहीं. जित्थे fake news दी गाला आंदी है, एचीज social media तो शुरू हुई. वेकुज तो नू नहीं पता कौन बंदा पतरकार है, कौन बंदा असली media company नू represent कर दा है, जिना दे पता नहीं किन्ने resources, किन्ने employees, किन्ना पैसा लगदा है, उस एक content नू तो अड़े ले बनाने, versus कोई ओदा ही बैके कुछ भी तो नू क्या के चल जान दे. एचीज अपके सकते हैं, ड्रॉबैक हैगा. बड़ कल एचीज होर भी important हो जानी है. मैं सरफ इते एही कवांगी, कि जो दो वड़े platforms हैं, Twitter ते, Facebook, इन platforms ने कुछ safeguards बनाए हैं, जिदा तुसी screen ते वेख सकते हैं, Facebook ने किया है, उननाने announce किता है, कि election night, कल, उननाने हर एक post दे हुटते, मैसेज पिन करना है, टॉप ते, एह लोका नू दसन ले, कि voting हले भी चल रही है, जदो तक voting officially बंद नहीं हो जान दी, ओव मैसेज फेस्बुक ते टॉप ते रहोगा, जिस तना तुसी screen ते वेख सकते हो, प्लस, Facebook ने एभी किया है, because कल US election results confirmed नहीं होंगे, clear नहीं होंगे कि कौन जित्ते हैं, कौन हा रहा, that Facebook and जो अधर उनादे social media sites हन, ओ कुछ एहो जिये, तुसी कहलो, measures अपना रहे हैं, ताके misinformation, अगर कोई तौनू गलत information दस रहा है, कि एक candidate जित गया है, एक candidate हार गया है, Facebook ओदे टैग पाओगी कि एक गलत है, एक वेरिफाइड नहीं हैगी, so मेरी तौर्ट ना लिगवरी फिर request है, कल अगर तुसी Facebook ते जान देओ, तुसी कुछ वेख देओ, ओदे ते उद्दाईं यकीन ना करो, उन्नू देखो कि एदा source की है, आई कितो information, एइंफर्मेशन करेक्ट भी हैगी, Facebook अपने आप तौनू दस हूगा, कि एइंफर्मेशन वेरिफाइड नहीं है हले तक, उस चीज ते जरूर गौर निगरानी तुसी कल करो, दुजी चीज, Twitter, Twitter ने भी कहा है, कि कल कोई भी candidate, ना President Trump, ना Joe Biden, ट्विटर उना नू ए अलाओ नहीं करूगा, कैन ले कि अपा जित गया इस election नू, तद तक, जदो तक ए रिजल्ट्स ओफिशली, election commission तो अनौन्स नहीं हुन दे, तो अगर कल तुसी Twitter ते जा के कुछ ए हो जा पढ़ दे हो, कि हांजी election ए जित गय, ज़रूर है विखो कि ए वेरिफाइड रिजल्ट हैगा या नहीं, अगर कोई candidate भी tweet कल करदा है, कि मैं ता जित गया, तुसी वोज़ चीज नू चेक करो कि ए सही है या नहीं, सदी इत थे सरफ एही उमीद हुन दिये कि तुसी किसी भी चीज नू, एविदेंस, facts दे मुताबिक, डिसाइड करो, जिसना तुसी नू पता है, 2016 देविच, फेस्बुक नू यू उस करके, रश्या ने किने वड़े लेवल ते, इस अलेक्शन देविच, इन्टरफेरेंस किती सी, ओ ता चार साल पुरानी गाल है, आज रश्या दे की capabilities हन सानू नहीं पता, बड़ सानू एपता है कि उना दे capabilities होर वदिया हन, So we have to be careful, कल तुसी social media ने अगर use कर देओ, बहुत ही carefully use करो, कोई इद्धा दी चीज अगे ना share करो, जेदे तौनू पूरा यकीन नहीं है, जो तौनू हलकी जी भी ओहो जी लग दी है, कि एचीज वितकरा, एचीज हेट्रेड, वाइलेंस इंसाइट करन दी कोशिश करी, एचीज मिसिंफर्मेशन देन दी कोशिश करी है, साठा ता एक कहना है कि अगर कल तुसी Facebook, social media ने अगर अगर कल तुसी Facebook, कान रहन वाले कोई बाड आक्टर करके, सो, be very careful tomorrow. Last but not least, कुछ एहोजी स्टेटा है गिया, जित्थे तुसी कल जाके, अगर तुसी हले भी रजिस्टर नहीं हो, रजिस्टर कर सक देओ, वोट कर सक देओ, तुसी रजिस्टर कर सक देओ, वोट भी पास सक देओ, समें देओ, अनधर बिग वन, Colorado, Connecticut, Michigan, Swing State, तुसी रूल अलाओद है, Wisconsin तुसी रूल अलाओद है, Illinois जित्थे, शिकागो पांद है, तुसी रूल अलाओद है, And last but not least, कल जाओ तुसी पोलिंग प्लेसे ते जान देओ, कदो तक तुड़ी पोलिंग प्लेसे खुलिया हन, मैं टेक टीम नुकाँगे, इस ग्राफ नुफूल स्क्रीन प्लीज दिखान, तुसी देख सक देओ, किथे किथे तुड़ी पोलिंग प्लेसे किन्नी देर तक खुलिया हन, अफ कोर्स वेस्ट कोस दे विच लेटर गैरा बजे रात तक, कैलिफोर्निया, ओरिगान, वाशिंग्टन तुसी जाके, पोलिंग प्लेसे ज़ अपनी वोट सब्मिट करा सक देओ, इस्ट कोस दे विच अठ एन साड़े साथ दे विच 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 मोस्ट पोल्स बंद हो जान्दे है, नियोग दे विच नौ बजे तौड़े पोल्स बंद हुन्दे है, अगर एस ग्राफ नू लाके, इस जानकारी नू लाके तुसी साड़े, तो होर इंफरमेशन लाना चांदे हो, जरूर तुसी सानू कॉल कर सक दे हो, लिख सक दे हो, मैं परसनली तौड़े इस कम दे विच हल्प करांगे, तौन कोई भी वोटिंग नू लाके रिसोर्स दे जरूर सानू कनेक्ट करो साड़े नाल, सब्सक्राइब करांगे तौड़ी, कल ऐलेक्शन डेया, मिल देया, साड़ी स्पेशल ऐलेक्शन नाइट कवरेज शुरू होएगी, साड़े आठ बजे इस्टर्ण, मिल देया, कल शाम नू, Only on Just Punjabi, हुन मेनू देव अजासत, सास्रीय काल.